State schedule of rate 2022-23, ये 2022-23 के हिसाब से हम चीज़ें देख रहे हैं। अभी जब नया आ जाएगा तो उसके हिसाब से हम देखेंगे। अभी सबसे पहले हमें क्या करना होता है, जो एस्टिमेट बना रहे हैं उसे ओपन करना होता है, उसके बाद हमें एसएसआर ओपन करना होता है और उसके बाद एसएसआर पीडीएफ का। तो ये सीक्वेंस रोज़ इसलिए बताई जा रही है क्योंकि हमें इस तरतीब से काम करने से थोड़ी आसानी होती है, थोड़ा काम हमारा फास्ट हो सकता है। रोज़ अगर हम तरतीब बदलेंगे, कभी एस्टिमेट पहले ओपन कर रहे, कभी ये ओपन कर रहे, तो क्या होगा, हमको काम करने में परेशानी जाएंगे और गलती होंगी। तो आपको ये मतलब समझ में आ जाए इसलिए मैंने रिवीजन कर लिया कि किस तरीके से हमें काम करना होता है। पहले एस्टिमेट ओपन होगा, उसके बाद हमारा एसएसआर ओपन होगा और उसके बाद जो हमारा ये एसएसआर है पीडीएफ का ये ओपन होगा। और कोशिश करके जैसे एक से ज़्यादा एस्टिमेट नहीं ओपन करना है। जैसे मैंने यहाँ पे देखो एक एस्टिमेट ये ओपन किया है जिस पे हम काम कर रहे हैं और दूसरा ये किया है, तो ज़रूरत के मुताबिक ओपन कर सकते हैं, लेकिन जहाँ तक हो सके जिस पर काम कर रहे हैं सिर्फ वो एस्टिमेट ओपन होना चाहिए और दूसरा एस्टिमेट उसके साथ ज़रूरत रही तो ओपन होना चाहिए, नहीं तो क्या होता है साहब, गलती हो जाती है, इधर के उधर काम होने लगता है। तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा। तो मैं आता हूँ इधर, आप ये भी देख रहे होंगे कि हम थोड़ी थोड़ी चीज़ बढ़ाते चल रहे हैं रोज। अगर मुझे इस सीट पे काम करना है तो क्या करूँगा मैं, सबसे पहले मैं ये करूँगा कि यहाँ पेज लेआउट है, इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पे क्लिक करूँगा, फिर उसके बाद यहाँ क्लिक करूँगा तो देखो यहाँ पे एक डॉटेड लाइन आ जाती है। तो जब भी आप किसी भी शीट पर काम करेंगे, जैसे मुझे यहाँ काम करना है तो देखिए ये होम टैब है, ये पेज लेआउट है, यहाँ पर देखिए साइज है और ये ए फोर है, तो यहाँ पर ये डॉटेड लाइन आ जाती है। मुझे यहाँ काम करना है तो मैं क्या करूँगा, ये होम टैब है, ये पेज लेआउट है, ये साइज है ए फोर, तो यहाँ पर करेंगे। अब ये तरीके के अलावा दूसरा तरीका ये होता है, अगर मुझे यहाँ डॉटेड लाइन लाना है तो मैं कीबोर्ड से कंट्रोल पी करूँगा। कंट्रोल पी करने के बाद देखिए इस बटन पे भी क्लिक किया जा सकता है और कीबोर्ड से एस्केप भी किया जा सकता है। तो देखो मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये डॉटेड लाइन यहाँ पर आ जाती है। उसी तरीके से देखो ये शीट पे अगर मुझे काम करना है, यहाँ पे तीन बटन दिख रहे, देखिए नॉर्मल, उसके बाद पेज लेआउट और उसके बाद पेज ब्रेक प्रीव्यू। अगर मैं इस पर या इस पर दोनों में से किसी पर भी क्लिक करूँ, देखो मैं इस पर क्लिक करता हूँ और दोबारा इस पर क्लिक करता हूँ तो भी ये डॉटेड लाइन आ जाती है। और भी तरीके हो सकते हैं। तो जब भी हम काम करेंगे, जब कभी भी हम काम करेंगे तो हमारे लिए ये ज़रूरी है कि हम ये बॉर्डर के अंदर रहकर काम करें।
नहीं तो हमारी प्रिंट या पीडीएफ बिगड़ जा सकती है, बिगड़ सकती है। अब यहाँ पर देखिए हमारा ये मेजरमेंट शीट है, यहाँ पर आइटम नंबर होता है, ये डिस्क्रिप्शन होता है, उसके बाद देखो ये नंबर टाइप किया हमने, तो ये हमने दो बार टाइप किया है, तो इसे आप एक बार भी टाइप कर सकते हैं। उसके बाद देखिए ये यहाँ पर लेंथ है, यहाँ पर ब्रेथ या विड्थ है, और यहाँ पर हाइट है, और ये क्वांटिटी है, और ये टोटल क्वांटिटी है। अभी मैंने कहा कि ये जो दो बार हमने नंबर किए हैं इसे हम यहाँ से निकाल भी सकते हैं इस तरीके से, इस तरीके से भी टाइप कर सकते हैं। मैं कंट्रोल जेड करता हूँ क्योंकि हम इस तरीके से ही रखेंगे। अभी ये जो पहला आइटम हमारा रेडी हुआ है तो इसमें आप देख सकते हैं कि इसका एसएसआर नंबर होता है और यहाँ पर PWD SSR 2022-23 हमने टाइप किया है। जब नया आ जाएगा तो फिर 24-25 यहाँ पर टाइप करना होगा। उसी तरीके से जब ये पहला आइटम हमारा कंप्लीट हो जाता है 100% चेकिंग के साथ, तो उसके बाद हम बनाते हैं रेट एनालिसिस। तो यहाँ पर देखिए हमारा ये जो पहला है एक दो तीन चार, तो ये जो चार चीज़ें हैं हमने ये मेजरमेंट से लाई है, एक दो तीन और चार। तो कैसे लाते हैं मैं उसको एक बार आपको फिर से बता देता हूँ। यहाँ से देखो मैंने ये इसे सिलेक्ट किया और डिलीट कर दिया, और इसे भी सिलेक्ट किया और डिलीट कर दिया, है ना। और मैं क्या करता हूँ, इसे सिलेक्ट करता हूँ और इसे ऑटो फिट कर देता हूँ। अब ये नॉर्मल केस में आ चुका है। तो कैसे काम करते हैं देखिए, यहाँ पर कैसे ये चार चीज़ें लाते हैं। यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा, इक्वल, ये मेजरमेंट शीट है, यहाँ पर क्लिक करेंगे और इंटर कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए ये आ चुका है। यहाँ पर क्लिक करेंगे, इक्वल करेंगे, यहाँ पर मेजरमेंट है, इस पर क्लिक करके एंटर कर देंगे। उसके बाद इस पर क्लिक करना होता है। यहाँ पर देखो होम टैब है, ये अलाइनमेंट है, ये मर्ज है, ये रैप टैक्स है, ये बॉक्स पे क्लिक करना होता है। और ये जो हॉरिजेंटल है यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पे जस्टिफाई कर दूंगा। ये जो वर्टिकल है यहाँ पर क्लिक करेंगे और इसे टॉप करके ओके कर देंगे। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर ये चीज़ आ चुकी है। अब यहाँ पर देखो ये बॉटम में है, अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ क्लिक करूँगा तो देखो ये हॉरिजेंटल सेंटर में आ जाता है, और अगर यहाँ क्लिक करूँगा तो ये टॉप पर आ जाता है। उसके बाद यहाँ मैं क्लिक करूँगा इक्वल मेजरमेंट और यहाँ पे क्लिक करके एंटर कर दूंगा। तो देखो ये तीन चीज़ें हमारे आगे। हमें क्या याद रखना है कि ये जो चीज़ है हमारी ये ये बिल्कुल इसके सामने होना चाहिए। तो ये चीज़ बिल्कुल ध्यान रखना है आपको।
तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और देखो इसके बॉटम में मेरा कर्सर कैसे चेंज हुआ है। माउस का बटन प्रेस करके मैं ऐसा ऊपर लेके जाके यहाँ उसको क्लिक कर देता हूँ। अब ये जो एक एक्स्ट्रा हो चुका है, इसको सिलेक्ट कर रहा हूँ मैं और डिलीट शीट रो कर रहा हूँ। तो देखो ये एक, दो, तीन चीज़ें हमारी आई और चौथी चीज़ बिल्कुल इसके बाजू में यहाँ क्लिक करता हूँ मैं और यहाँ पर इक्वल किया मैंने, ये मेजरमेंट है और यहाँ पे क्लिक करके एंटर किया। तो एक, दो, तीन, चार चीज़ें हमने लाई मेजरमेंट से। अब ये जो रेट होता है, ये रेट आता है एसएसआर से। तो हमारा देखो ये दो ग्यारह का नंबर है, यहाँ पर ये रेट होता है, ये देखो ये एच के अंदर, यहाँ डबल क्लिक करते हैं हम, इसे ऐसा ड्रैग करके सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल सी करेंगे और यहाँ पर क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ डबल क्लिक करेंगे और इसे सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल we करके इंटर करेंगे। तो पहला काम हमारा ये था रेट एनालिसिस में कि हमने मेजरमेंट से कुछ चीज़ें लाई और रेट लाया। अब ये 21 परसेंट होता है, ये दोनों की यहाँ पे देखो टोटल होती है और इस टोटल पे ये चार परसेंट लगेंगे। तो अब देखिए साहब, ये जो है ये रेट, ये जो चार परसेंट है इस अमाउंट पे लगता है। तो मैं यहाँ अगर डबल क्लिक करूँगा तो यहाँ काम कर सकता हूँ और अगर सिर्फ सिंगल क्लिक करूँगा तो यहाँ काम कर सकता हूँ। तो इसको देखो जब मैं यहाँ क्लिक करूँगा तो यहाँ 25 दिखता है, तो इसे 25 किया जा सकता है। यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ जो जी बाईस है, जी ट्वेंटी टू है, उसे 25 कर देंगे। तो देखिए इस तरीके से दुरुस्त हो जाता है। अभी मैं आपको ये चीज़ें फिर से बतला देता हूँ। यहाँ से देखो मैं ये सब डिलीट कर रहा हूँ, सिलेक्शन करके मैं डिलीट कर रहा हूँ। यहाँ तक आपकी चीज़ें क्लियर होंगी कि एक, दो, तीन और ये चौथी चीज़ जो आई है ये मेजरमेंट से आई है और ये जो है एसएसआर से आया है। अब देखिए यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा, इक्वल करूँगा, इस पर क्लिक करूँगा और क्या करूँगा मैं इसे F4 press करूँगा और एंटर कर दूंगा। तो यहाँ पर ये चीज़ आ चुकी है। अब इसे अगर मैं यहाँ पर क्लिक करूँ और ऑटो फिट करूँ तो यहाँ पे ये चीज़ आ जाती है। पर मेरे पास एक शीट बनी हुई है, तो ये जो रेट आया है उसमें एक छोड़कर यहाँ लिया है हमने। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पर होना चाहिए, आप यहाँ भी ले सकते हैं, यहाँ भी ले सकते हैं, यहाँ भी ले सकते हैं, कहीं भी ले सकते हैं आप उसे। तो क्या करेंगे हम अभी यहाँ ले लेते हैं, इक्वल करेंगे और बिल्कुल देखो इसके सामने यहाँ पर है, इस पर क्लिक करेंगे और कीबोर्ड से F4 press करके एंटर कर देंगे। तो ये चीज़ यहाँ पे बिल्कुल इसके सामने आ गई है। तो मुझे तो यहाँ स्काडा लग ही नहीं रहा, तो मैं स्काडा यहाँ लाऊंगा ही नहीं। उसके बाद देखो मुझे ये चार परसेंट लगता है, तो बिल्कुल इसके नीचे लगता है यहाँ पर, ये जो टोटल आती है ना यहाँ पर दोनों की, यहाँ पर तो यहाँ लगता है। तो मैं इक्वल करूँगा, उसके बाद इस पर ये जो चीज़ है मेरी इस पर क्लिक करूँगा और कीबोर्ड से F4 दबा के एंटर कर दूंगा। उसके बाद मैं यहाँ पर उसके बिल्कुल सामने यहाँ पर इक्वल करूँगा और ये जो चार परसेंट है मेरा इस पर क्लिक करके कीबोर्ड से F4 press करके इस पर एंटर कर दूंगा। तो ये दो चीज़ें आ जाती है मेरी। उसके बाद देखो मैं यहाँ क्लिक करूँगा, इक्वल करूँगा और ये जो मेरी आखिरी चीज़ है इस पर क्लिक करके कीबोर्ड से मैं F4 press करके इंटर कर दूंगा। उसके बाद मैं यहाँ क्लिक करूँगा इक्वल और यहाँ पर क्लिक करूँगा, कीबोर्ड से F4 press करूँगा और इंटर कर दूंगा। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर एक चीज़ नहीं आई है, ये ये इसलिए नहीं आई है क्योंकि इसके अंदर ये नहीं है, कहीं भी स्काडा वर्डिंग नहीं है। अब ये दोनों का कैलकुलेशन यहाँ पे करना होता है। उसके बाद यहाँ पर जो टोटल आती है उसके ऊपर यहाँ पर कैलकुलेशन करते हैं चार परसेंट का, और ये जो इक्कीस परसेंट होता है ये इसी अमाउंट पे कैलकुलेशन करते हैं। तो क्या होता है, ये जो इक्कीस परसेंट माइनस हो रहा है ये दोबारा इक्कीस परसेंट ऐड होता है। तो ये अमाउंट जो यहाँ पर आएगी और ये अमाउंट जो यहाँ पर आएंगी ये दोनों सेम होना ज़रूरी है। तो देख लेते हैं कैसा करेंगे। यहाँ पे क्लिक करेंगे, इक्वल प्रेस करेंगे, उसके बाद पी आर ओ टाइप कर रहा हूँ मैं। तो देखो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं। तो यहाँ प्रोडक्ट पे डबल क्लिक करना है, उसके बाद इस पर क्लिक करना है, कॉमा लगाना है, इस पर क्लिक करना है और इंटर कर देना है। तो अगर आप कैलकुलेटर होगा आपके पास तो इसको कैलकुलेशन चेक करो तो इक्कीस परसेंट बरोबर आता है क्या, तो आपको ये बात समझ में आ जाएगी कि ये इक्कीस परसेंट बरोबर है या नहीं। उसके बाद अगर मैं इस पर डबल क्लिक करूंगा तो मैं यहाँ काम कर सकता हूँ, और अगर मैं इस पर सिंगल क्लिक करूंगा तो मैं यहाँ काम कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ डबल क्लिक करूंगा, इक्वल के बाजू में मेरा जो पॉइंटर है वो है। अब मैं टाइप करूंगा आर ओ यू, तो मेरे पास ये राउंड आता है। इस राउंड पे मैं डबल क्लिक करूंगा, उसके बाद मैं आखिर में क्लिक करूंगा, कॉमा टू करूंगा और शिफ्ट प्रेस करके मैं ये ब्रैकेट को क्लोज करके एक इंटर करूंगा। तो जिसकी वजह से देखो यहाँ पर ये मेरा कैलकुलेशन और फार्मूला हो चुका है। अब मैं क्या करूंगा, इसे देखो मैंने यहाँ सिलेक्शन किया, कंट्रोल सी करूंगा मैं, उसके बाद मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा, कंट्रोल we कर दूंगा और बिल्कुल इसके सामने यहाँ क्लिक करूंगा और कंट्रोल we कर दूंगा। कीबोर्ड से एस्केप प्रेस करूंगा जिससे ये सिलेक्शन छूट जाएगा। अब मैं यहाँ क्लिक करूंगा और इस पर मैं देखो एक ऑटो सम पर एक सिंगल क्लिक करूंगा, उसके बाद मैं इंटर कर दूंगा। मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा और ये जो इक्वल है उसके बाजू में मैं एक मेरा कर्सर है, उसके बाद मैं आर ओ you type करूंगा और राउंड पर डबल क्लिक करूंगा। उसके बाद मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा, कॉमा टू करूंगा और शिफ्ट प्रेस करके इसे क्लोज करके इंटर करूंगा। अब मेरा ये जो चार परसेंट होता है ये इस पर लगता है, इस पर। तो देखो यहाँ पर अगर मैं क्लिक करूंगा तो उसका नंबर यहाँ दिखाई देता है, तो मैं उसे यहाँ पर यहाँ क्लिक करूंगा और यहाँ पर जो है देखो यहाँ पर अगर मैं डबल क्लिक करूँ तो देखो ऑलरेडी ये आ चुका है।
ये यहाँ पर अगर मैं डबल क्लिक करूँगा तो देखो ये ऑलरेडी आ चुका है। अब मुझे ये जो अमाउंट है मेरी, ये इक्कीस परसेंट इस पर लगता है। अगर मैं इस पर क्लिक करूँ तो देखो यहाँ दिखाई देता है ट्वेंटी सेवन। तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा और यहाँ पे उसे ट्वेंटी सेवन कर दूंगा। तो यहाँ क्लिक करूँगा मैं और ट्वेंटी सेवन इसे कर दूंगा मैं और इंटर करूँगा। तो आप देखेंगे कि ये अमाउंट और ये अमाउंट सेम है और ये दोनों अमाउंट सेम आना चाहिए। तो पहली चीज़ ये थी कि ये इक्कीस परसेंट इस पर लग रहा है और ये जो चार परसेंट है इस अमाउंट पे लग रहा है और ये जो इक्कीस परसेंट है वो इस अमाउंट पे लग रहा है। अब यहाँ पर देखो मैं ये ऐसे निकाल देता हूँ, मैं यहाँ क्लिक करूँगा और यहाँ पर क्लिक करूँगा तो ये जो मेरा ये हाईलाइट किया हुआ है यहाँ से सिलेक्शन हो चुका है। मैं इंटर करूँगा, यहाँ पर मैं डबल क्लिक करता हूँ, इक्वल के बाजू में मेरा कर्सर है, मेरा पॉइंटर है, आर ओ you type करूँगा मैं, राउंड पर डबल क्लिक करूँगा और आखिर में क्लिक करूँगा, कॉमा टू करूँगा और इसे क्लोज करके इंटर कर दूंगा। तो यहाँ पर दो चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी कि ये जो 21 परसेंट माइनस हुआ और जो ऐड हुआ है तो उसका रिलेशन खास तौर से इससे है। इस अमाउंट पे जो ये चार परसेंट ऐड होता है उसी लिए ये माइनस और प्लस हुआ है। इसमें और भी हम आगे बातें करेंगे। अब यहाँ पर देखो ये मेरा एक बॉर्डर है और यहाँ पे मेरा यूनिट है, तो ये मेरा ज़्यादा हो रहा है, तो मैं किसे ज़्यादा कर सकता हूँ। देखो यहाँ पे क्लिक करूँगा मैं और यहाँ पे मेरा कर्सर देखिए कैसा है, इसे ऐसा इस तरीके से ड्रैग कर सकते हैं। या फिर ये ज़्यादा बड़ा लग रहा है तो ये देखिए पेज लेआउट है, इसे कम से कम आपको 80 रख लेना चाहिए, जिसकी वजह से सही प्रिंट आती है। अब मैं क्या करूँगा, ये मेरा पहला है, देखो ए वन दिखाई देता है, मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, इक्वल करूँगा, ये मेरी मेजरमेंट शीट है, यहाँ पर क्लिक करूँगा और इंटर करूँगा। उसके बाद यहाँ पर देखो मेरा ये जो है एच, यहाँ तक मेरा एंडिंग है पेज का, तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा, शिफ्ट प्रेस करूँगा और ये एच पर यहाँ पे क्लिक कर दूंगा, ये सिलेक्ट हो जाता है। ये होम है, ये मर्ज है, ये रैप टैक्स है। उसके बाद देखो मेरा इसके बॉटम पे जब मैं आता हूँ तो मेरा कर्सर का शेप चेंज हो जाता है। माउस का बटन प्रेस करके ऐसा ड्रैग किया जा सकता है। अगर मैं इस पर क्लिक करूँ और देखिए ये वर्टिकली काम करता है, अगर यहाँ क्लिक कर दूँ तो ये सेंटर में हो जाता है। इसे बोल्ड किया जा सकता है, इस तरीके से बोल्ड हो जाता है। इसकी साइज यहाँ से बढ़ाई जा सकती है, इस तरीके से बढ़ाई जा सकती है इसकी साइज। तो अभी फिलहाल हम इसे साइज इतनी ही रखेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर मुझे इतना सिलेक्शन करता हूँ अगर मैं, तो जितना सिलेक्शन हुआ है एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो जहाँ सिलेक्शन है टॉप पर उसके ऊपर सात बढ़ेंगे। तो अगर मैं यहाँ इंसर्ट करूँ और इंसर्ट शीट रो करूँ तो इस तरीके से यहाँ पे रो बढ़ाए जा सकते हैं। यहाँ पर देखिए मेरे पास एक एस्टीमेट है, और ये रेट एनालिसिस है। तो मुझे ये टेबल वहाँ पर लाना है, ये टेबल। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे क्लिक करूँगा और शिफ्ट प्रेस करके यहाँ क्लिक करूँगा। उसके बाद मैं यहाँ पे कॉपी करूँगा और मेरा ये जो एस्टीमेट है यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा और उसे पेस्ट कर दूँगा। इस तरीके से अगर प्रॉब्लम दिखाई दे रहा है आपको तो क्या करेंगे आप, देखो यहाँ क्लिक करेंगे और मेरा कर्सर देखिए कैसा है यहाँ पे, और माउस का बटन प्रेस करेंगे तो देखो कैसा हो गया। और उसे इस तरीके से ड्रैग करेंगे, ज़्यादा भी कर सकते हैं, ज़्यादा भी कर सकते हैं, और यहाँ पर डबल क्लिक यहाँ कहीं भी कर सकते हैं आप। जहाँ पे सिलेक्शन किया है ना आपने, कहीं भी अगर आप डबल क्लिक करेंगे तो देखो ये दुरुस्त हो जाता है। अभी देखिए ये पेज के बाहर चला जा रहा है, मुझे तो पेज के बाहर नहीं चाहिए, तो इसे यहाँ से थोड़ा सा छोटा किया जा सकता है। अभी आप इस पे नहीं जाना है, ये हमको जीरो से बनाना होता है, सिर्फ आपको बताना था कि क्या चीज़ होती है, तो मैंने ये यहाँ पर लेके आया है। अब अगर मुझे जो चीज़ नहीं लग रही तो उसे डिलीट कैसे करेंगे, देखो मुझे दो चीज़ें नहीं लग रही है समझो, तो मैं यहाँ पे सिलेक्शन करूँगा और उसे डिलीट कर दूंगा, यहाँ पे डिलीट शीट रो, तो वो चला जाता है। वापस लाना है तो कंट्रोल जेड करेंगे। अभी आपने इस पर बिल्कुल नहीं जाना है कि ये क्या चीज़ है, ये क्या चीज़ें हैं, ये क्या है, ये क्या है, ये सारी चीज़ें क्या है, हम इसे बाद में समझेंगे। अभी मैं यहाँ सिलेक्शन करके इसे डिलीट कर रहा हूँ कीबोर्ड से डिलीट। यहाँ पर अगर मैं क्लिक करूँ और यहाँ क्लिक करूँ और ऑटो फिट करूँ तो ये ऑटो फिट हो जाता है। अगर मैं यहाँ क्लिक करूँ और उसके बॉटम में आऊँ तो मेरा कर्सर का शेप देखिए आप किस तरीके से है, माउस का बटन प्रेस करके ऐसा किया जा सकता है। अभी हम इस पे बहुत सारी बातें करने वाले हैं, हम इसे बाद में बात करेंगे, अभी हमारा ये मकसद नहीं है। इसे लीड चार्ट कहते हैं हम, बस आपको इतना ही मालूम हुआ आज, इसे लीड चार्ट कहते हैं, इसे हम बाद में सीखेंगे। ये चीज़ें आपको पता है, कल मैंने बताई थी, इसे और भी हम बाद में देखेंगे। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मेरे बहुत ज़्यादा रो हो रहे हैं, तो मैं यहाँ पर ऐसा दो चार रो सिलेक्शन करता हूँ और यहाँ पे डिलीट डिलीट शीट रो कर देता हूँ। अब मुझे यहाँ पर एक हेडिंग डालनी है। यहाँ पर अगर मैं यहाँ पे सिलेक्शन करूँ, कॉपी करूँ और यहाँ पर यहाँ पर क्लिक करूँ और पेस्ट करूँ तो ये चीज़ें मेरी यहाँ आ जाती है। तो क्या चीज़ें थी इसमें देखिए, ये यहाँ पर आइटम नंबर था, यहाँ पर ये डिस्क्रिप्शन था, यहाँ पर हमने फैक्टर करके लिखा है। अभी इस पे बात हम बाद में करेंगे। यहाँ पर लीड लिखा है, उस पर भी हम बाद में बात करेंगे। और यहाँ पर हम ये रेट है, तो ये रेट आपको पता है कि ये कहाँ से आता है, और ये एक रेट है जो हमने टोटल किया है, तो ये रेट रेट जाता है Abstract Sheet में, जो आज हम समझने की कोशिश करेंगे। और ये यूनिट है हमारा। मैं इस पर भी बाद में बात करने वाला हूँ, इस पर भी मैं बाद में बात करने वाला हूँ। अभी हमारा ये देखना है कि यहाँ पर अगर मुझे रो बढ़ाना है तो कैसे बढ़ाएंगे। तो मैं यहाँ पे सिलेक्शन करता हूँ, देखो मैंने दो सिलेक्शन किया, तो इस ये दो सिलेक्शन के ऊपर यहाँ बढ़ेंगे। तो मैं यहाँ पे जाऊँगा इंसर्ट शीट रो, क्योंकि ये चीज़ें हमें बार बार लगने वाली हैं। मैं यहाँ क्लिक करता हूँ और टाइप करता हूँ Rate analysis P W D S S R दो हज़ार बाईस तेईस, यहाँ बाहर क्लिक करता हूँ मैं। उसके बाद देखो मैंने यहाँ पे टाइप किया है, तो मैंने यहाँ पे सिलेक्शन किया, शिफ्ट प्रेस करके यहाँ क्लिक करता हूँ तो ये सिलेक्शन हो चुका है। यहाँ मर्ज करेंगे, उसको रैप टेक्स्ट करेंगे, उसकी थोड़ी सी साइज बढ़ा देंगे, उसको कलर किया जा सकता है, उसे बॉर्डर दिया जा सकता है। तो इस तरीके से ये दिखाई देगा। अभी इस पर नहीं जाना है आपने, मैं ये आपको बाद में और बताने वाला हूँ। इस पर भी नहीं जाना, इसको भी मैं बाद में बताने वाला हूँ, इस पर भी बिल्कुल नहीं जाना, ये और मैं बताने वाला हूँ। इसी तरीके से ये भी आज जो मैंने बताया बस उतनी चीज़ समझ में आनी चाहिए आपको कि ये आइटम नंबर एक का हमारा रेट एनालिसिस था। इसको कोई भी मटेरियल नहीं लग रहा है, ये एक्सकेवेशन का आइटम है, खुद काम का आइटम है, तो हम मटेरियल की शीट में अभी काम नहीं कर सकते क्योंकि उसे मटेरियल लगता ही नहीं, तो उसको काम भी नहीं करेंगे। उसके बाद देखो यहाँ पर एक शीट है हमारी Abstract Sheet. तो यहाँ पर देखो मेरे पास यहाँ Abstract Sheet बनी हुई है। ये Abstract Sheet में देखो यहाँ पे आइटम नंबर है, फिर क्वांटिटी है, फिर डिस्क्रिप्शन है, फिर रेट है, यूनिट है और अमाउंट है। तो एक टाइप ये होता है और दूसरा टाइप ये होता है कि यहाँ पर आइटम तो रहेगा लेकिन यहाँ पे पहले डिस्क्रिप्शन रहेगा, उसके बाद रेट रहेगा, यूनिट रहेगा और अमाउंट रहेगा। तो हम क्या करेंगे, ये क्वांटिटी को यहाँ ले लेंगे, इस तरीके से हम बनाएंगे अभी। तो देखो सबसे पहले क्या किया है, देखो यहाँ पर गौर करो आप, क्या है यहाँ पर एक बॉर्डर है। सबसे पहले यहाँ मैं कुछ अंदाजे से रो छोड़ दे रहा हूँ, ऐसा फिक्स नहीं है, सिर्फ छोड़ रहा हूँ। तो यहाँ सबसे पहले मैं क्या टाइप करूँगा, आइटम नंबर। ये आइटम नंबर हो गया। अब मेरे पास देखो यहाँ पर एसएसआर है, यहाँ पर मैं डबल क्लिक करूंगा, इसे सिलेक्ट कर लूंगा, कंट्रोल सी करूंगा, यहाँ पर मैं डबल क्लिक करूंगा और कंट्रोल we कर दूंगा। उसके बाद देखो यहाँ पर अगर मैं क्लिक करूंगा तो ये देखो हाईलाइट हो रहा है बी, और इसके अगर मैं ये कॉर्नर पे आता हूँ यहाँ पर, यहाँ पर देखो तो, तो मेरा कर्सर देखो कैसा है, डबल क्लिक कर देंगे। यहाँ पर मेरी क्वांटिटी होती है तो यहाँ क्वांटिटी टाइप कर देंगे। क्वांटिटी टाइप कर लिया मैंने। अब जाहिर सी बात है क्वांटिटी है तो उसके बाद रेट एनालिसिस होता है, जो रेट एनालिसिस का रेट होता है वो होता है, तो यहाँ पे रेट टाइप कर देंगे। रेट के बाद हमारा यूनिट होता है तो यहाँ पे यूनिट टाइप कर देंगे। यूनिट के बाद हमारी अमाउंट होती है तो यहाँ पर हम अमाउंट टाइप कर देंगे। तो आप देखेंगे यहाँ पर पहले हमने आइटम नंबर लिया है, क्वांटिटी को हमने यहाँ लेके आया है, डिस्क्रिप्शन हमने लिया है, उसके बाद रेट है, यूनिट और अमाउंट है, इतनी ही चीज़ें होती है। यहाँ पर हम आ जाएंगे। ये देखो अभी थोड़ी जगह बच रही है हमारी, तो ये जो हमारा बी है इसे ही हमें बड़ा करना होता है, ये याद रखना है। ये जो चीज़ें रहती है इसके बारे में मैं और बात करूंगा। यहाँ पर मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, देखो कैसे सिलेक्ट कर रहा हूँ मैं, यहाँ क्लिक कर रहा हूँ, मेरा कर्सर का शेप देखिए, माउस का बटन प्रेस करके इस तरीके से कर रहा हूँ। फिर यहाँ मैं बोल्ड कर रहा हूँ।
यहाँ पर बॉटम में देखो मैं आकर ऐसा बड़ी साइज करता हूँ तो देखो ये बॉटम में दिख रहा है। अगर यहाँ मैं क्लिक करूँगा तो ये सेंटर में हो जाएगा। इसकी साइज थोड़ी छोटी की जा सकती है। इसे यहाँ पर क्लिक करके बॉर्डर भी दिया जा सकता है। कोई रूल नहीं है कि ऐसा ही बॉर्डर होना, ऐसा ही फॉन्ट होना, ऐसा कोई रूल नहीं है। देखिए यहाँ पर मैंने लिख दिया आइटम नंबर, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन, यहाँ पे क्वांटिटी, यहाँ पर रेट, यहाँ पर यूनिट और यहाँ पर अमाउंट। यहाँ पर मैं एक रो छोड़कर यहाँ पे क्लिक करता हूँ, इक्वल करेंगे, ये मेरा मेजरमेंट शीट है, यहाँ पर क्लिक करके इंटर कर देंगे। उसके बाद मैं यहाँ क्लिक करूँगा, इक्वल करेंगे, ये मेजरमेंट है, यहाँ पे क्लिक करके एंटर कर देंगे। उसके बाद मैं यहाँ क्लिक करूँगा, मर्ज, रैप टेक्स्ट, ये बॉक्स पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे देखो सेंटर है, यहाँ पे क्लिक करूँगा, इसे जस्टिफाई कर दूंगा। यहाँ पे देखिए बॉटम है, यहाँ क्लिक करूँगा और इसे टॉप कर दूंगा, ओके कर देते हैं। उसके बाद देखो ये बॉटम में आ रहा है, मैं यहाँ क्लिक करूँगा, अगर मैं यहाँ क्लिक करूँ देखो बॉटम में यहाँ पर, तो ये सेंटर में आ जाएगा और अगर यहाँ क्लिक करूँगा तो ये टॉप में आ जाएगा। इसी तरीके से मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक सिलेक्शन करता हूँ और यहाँ टॉप पर क्लिक कर देता हूँ। ये क्वांटिटी है, यहाँ पर क्लिक करेंगे, इक्वल करेंगे और मेजरमेंट शीट में देखो ये जो क्वांटिटी है, ये आखिर की टोटल क्वांटिटी, उस पर क्लिक करके एंटर कर देंगे। उसके बाद देखो ये रेट है, तो रेट पे हम बाद में आएंगे, ये यूनिट है, यहाँ क्लिक करेंगे, इक्वल करेंगे, ये मेजरमेंट शीट है और ये हमारा यूनिट है, क्लिक करके एंटर कर देंगे। ये दो चीज़ें देखो अभी मैंने किया है, इसे छोड़ा है और अभी देखो यहाँ पर क्लिक करेंगे, इक्वल करेंगे, ये मेरा मेजरमेंट शीट है, यहाँ पर क्लिक करके एंटर कर देंगे। और देखिए ये इधर जा रहा है, तो यहाँ क्लिक करके यहाँ डबल क्लिक करता हूँ मैं। अभी भी देखो ये बाहर चला गया है और ये देखो यहाँ पर बहुत सारे प्रॉब्लम भी दिख रहे हैं, यहाँ पे देखो गैप दिख रहा है। तो क्या करूँगा मैं, यहाँ पर क्लिक करूँगा और ये जो सौ है ये नीचे क्लिक करूँगा तो ये देखो कम हो रहा है, तो ये 95 हो गया है ना। अगर आपको 90 रखना है और आपका प्रिंट अच्छा आ रहा है तो आप 90 भी रख सकते हैं। तो अभी मैं इसे 90 कर रहा हूँ, यहाँ पे क्लिक करके देखो मैं इसे ऊपर की तरफ ऐसा कर रहा हूँ तो ये दुरुस्त दिख रहा है। इसके और बड़ा करना है तो और बड़ा भी किया जा सकता है। सिर्फ ये पेज बॉर्डर में होना बहुत ज़रूरी है, ये ध्यान रखना है आपको। ये पेज ये इसके बाहर नहीं जाना चाहिए। देखो ये गैप दिख रहा है तो इसे हम ऐसा कर सकते हैं। तो ये एक दो तीन चार पांच चीज़ें आई है मेरी मेजरमेंट शीट से। अब मैं यहाँ क्लिक करूँगा, इक्वल करूँगा, ये रेट एनालिसिस है और ये जो आखिर का है इस पर क्लिक करेंगे, ये टोटल रेट आया ना हमारा, इंटर कर देंगे। तो ये रेट आता है रेट एनालिसिस से, बाकी की चीज़ें आती है हमारी मेजरमेंट शीट से। अब मैं यहाँ क्लिक करूँगा, यहाँ पे मैं इक्वल करूँगा और पी आर ओ टाइप करूँगा तो यहाँ प्रोडक्ट मिलता है, डबल क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे, कॉमा लगाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे और इंटर कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर डेसिमल एक ही दिख रहा है, मैं यहाँ क्लिक करूँगा, ये होम टैब है और ये देखो नंबर का पैनल है और यहाँ पर मैं आता हूँ इंक्रीज डेसिमल, एक क्लिक कर देंगे, देखो ये दो हो गया। आप इसे राउंड जीरो भी कर सकते हैं, है ना। अभी हम दो रखेंगे, जीरो पे भी आएंगे। अब मैं यहाँ डबल क्लिक करूँ तो यहाँ काम कर सकता हूँ और अगर एक क्लिक करूँगा तो यहाँ पर काम कर सकता हूँ। तो यहाँ डबल क्लिक करेंगे, ये जो इक्वल है उसके बाजू में मेरा कर्सर है, आर ओ you type करेंगे, राउंड पे मैं डबल क्लिक करूँगा, आखिर में क्लिक करूँगा, कॉमा टू लगाऊंगा और इसे क्लोज कर दूंगा ब्रैकेट को और इंटर कर दूंगा। इसे बोल्ड भी किया जा सकता है, इसे भी बोल्ड किया जा सकता है, इसे भी बोल्ड किया जा सकता है, इसे भी बोल्ड किया जा सकता है। आपकी मर्जी के मुताबिक आप बना सकते हैं। मैं यहाँ पर किसी भी चीज़ को बोल्ड नहीं करना चाहूँगा, मैं ऐसा ही रखना चाहूँगा। तो आप देखेंगे कि जब हम सबसे पहले काम शुरू कर रहे थे तो मेजरमेंट से शुरू किया, उसके बाद रेट एनालिसिस हमारा कितना आसानी से बन जाता है। और आपको ये जानकर बहुत खुशी होगी कि सिर्फ ये एक आइटम ही बनाना होता है, बाकी सब कॉपी पेस्ट होता है। इसी तरीके से ये भी एक आइटम बनाना पड़ता है, सिर्फ कॉपी पेस्ट करना होता है। उसी तरीके से ये भी सिर्फ एक आइटम बनाना होता है और कॉपी पेस्ट होता है। बार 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 जीरो से काम नहीं करना होता है। जब हम दूसरा आइटम बनाएंगे तो आपकी ये बात समझ में आ जाएगी। तो अभी आप कैलकुलेटर से ये दोनों का कैलकुलेशन चेक कर लीजिए और एक दो तीन चार पाँच चीज़ें मेजरमेंट से बरोबर आई कि वो भी चेक कर लीजिए और रेट एनालिसिस से ये बरोबर आया है कि ये भी बरोबर चेक कर लीजिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि यहाँ पे कुछ दूसरी चीज़ें थी और यहाँ पे कोई और दूसरी चीज़ें आ रही है। उतना चेक करने के बाद आप अनम्यूट कर लीजिए। उसके बाद हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। आप जो सवालात पूछेंगे मैं उसके जवाब दूंगा। पहले आप चेक कर लीजिए।